हाई एवरीवान वेलकम बैक तो माय चैनल मैं प्रग्या आप सभी का मेरे चैनल में ताहिर दिल से स्वागत करती हूँ सो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में वाइटमेन ए कैपसूल का फेशल शेयर करने वाली हूँ जो की काफी ज़दा अफॉर्डबल है वो एक पत्ता हाता है 27 रुपए का तो अगर आप एक बार फेशल करते हो तो आपको पूरा पत्ता भी नहीं लगेग यहाँ पर आपको डांक सर्गल की बहुत जादा प्रॉब्लम्स हैं माउथ कराउनिंग, पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम्स तो यह सारी प्रॉब्लम्स जो है वो किवल इस एक फेशल से दूर हो जाएगी यह फेशल काफी दा एफेक्टिव है एंड मैं आपको लाइव इस प्रॉड़क्त है जिसको हरेके एज गुरुप की लड़का यूज कर सकते हैं चाहे वो 25 प्लस और 30 और 15 के उपर है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं विटमीनी के बारे में वैसे तो आपको बहुत सारी चीजे पता होंगी तो फिट भी एक बर में फिर से दिपीट कर देती हूं वाइटमीनी कैब्सू incapable है तो इसको फिट ऑफ कठेर दी पे एक ज्या तॉत कर से को लें होता है इसको प्रच्पार्ती कि में तो प्रक्रार चाहिए अगर बारती नमें किवस्कों इसीं बहुत दीमिक निके हो करता है गर आपको पीटमीनी कैब्बर्म और य तो पूरे फेस के जो भी दाग धब्मेते पूरी तरे से दूर हो एज तो उटमीक अप्सूल को आप अपने स्ट्रेच मास्को भी दूर करने के लिए उसका सकते हैं तो मैंने बहुत सारे उसके फाइदे बता दिये अब आप देख लिजे किस फेशिल को आपको करना कैसे हैं आपको किस किस स्ट्स को फॉलो करना है अगर आप में यह सारी प्रॉब्लम्स है तन प्लीज एक बार इस पेशिल को ट्राइब कीजेगा लाइब रिजर्ट जरूर देखेगा आप लोग मेरे फेस पे गलो देख रहे हैं यह उसी फेशिल की वज़े से विकिस मैंने कल होगा तो प्लीज लाइक शोने सबस्क्राइब तो मैं चानल आप मुझे फॉलो कर सकते हैं चारो के एड़ी का लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर नाम ने चुरिए मेरे स्क्रीन पे सो विदाव राइवेस्टिंग चलिए आज का वीडियो स्ट्राइब से पहले आप म केरिक्टेवूाइब शटानल स्ट्राइब सबस्क्राइब काब तो सबस्क्राइब से पा troops कंद सबस्क्राइब dirt, dust और जो भी dead cells है, impurities है, वो सारे remove हो जाए, जिसी कि आपको blackheads, whiteheads और ये सब कुछ की problem ना हो pigmentation की problem ना हो इस facial के कितने फाइदे हैं मैंने आपको बता दिये हैं already, अब मैं आपको केवल steps बताऊंगी, raw milk को लगाने के बाद आपको उसको तब तक रखना है, जब तक milk आपका सूख नहीं जाता है अपके skin उसको absorb नहीं कर लेता है उसके बाद में आपको उपने face को wash नहीं करना है अब यहाँ पर मैंने use किया है, गरम पानी इतना करना है, जितना आपका face जो है, सह सके, बहुत ही ज़ादा गरम नहीं करना है, कि आपका face जली जाए, गुन-गुना पानी होना चाहिए, और फिर उसमें आपको towel को dip करके steam लेनी है, ठीक है steamer आप use कर सकते हैं, अगर आपके पास steamer नहीं है, तो आप इस तरह से अपने face को steam दे सकते हैं steamer से आप जो भी facial करेंगे, उसकी गुडवत्ता दो गुनी बढ़ जाएगी, क्योंकि steam से आपके जो पोस होते हैं, वो खुल जाते हैं, ताकि आप जो आप scrub, face back and massage cream यूज करोगे ना वो आपके पोस के अंदर तक जाएगा, यहाँप मैंने scrub यूज किया है, मैंने सारा remedy मनलब बनाया था, लेकिन वो video मेरा corrupt हो गया, जिसमें मैंने खटा सारे scrub बना के रखे थे, तो मैंने इसलिए ingredient यहाँपे लिख दिया है, कि मैंने scrub को कैसे बनाया है, चावल का आटा मैंने यूज किया है, एक vitamin E की capsule and raw milk, इसको मैंने mix करके यह scrub बनाया है, अगर आपके ना बहुत ज़्यदा dry skin है, तो आप यहाँपे basin का भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि dry skin वालों को बहुत ज़्यदा दर्दरी चीज नहीं चूट करती है, उनका face फट जादा है मेरी sister का वैसे ही है, तो आप यहाँपे basin का यूज कर सकते हैं, बट ज़्यादा effective rice flour होता है तो आप उसको यूज करिए, और फिर आपको gently अपने face को clean करना है, massage करना है, scrub करना है, मैं नहीं देखो, आपको slow-mo में दिखा रही हूँ, मतलब जो actual मैं speed कर रही हूँ, मैं फिर fast forward कर देनी हूँ, ताकि वीडियो जादा लंबा ना हो ठीक है, इस तरह से आपको scrub करना है, जिससे कि आपके जितने भी pose के अंदर तक dirt है वो clean हो जाएगी, dead skin जो होगी वो निकल जाएगी आपका face glowing बनेगा ठीक है वाइटमीनी capsules चूकि हमने mix किया चूकि इसका hero ingredient वाइटमीनी capsules है ठीक है, अब यहाँ पर मैंने face को wash करके pad dry कर लिया है अब यहाँ पर मैंने use किया है यह face massage cream इसके बनाने के लिए मैंने aloe vera gel एक वाइटमीनी की capsules और मैंने यहाँ पर olive oil यूज किया है और अब इसको mix करके यह massage cream बन गई है अब आपको इससे gently अपने face की massage करनी है यह जो cream होगी जो आपने scrub करते है न तो आपका face बहुत दा dry हो जाता है उस dryness को खतम करने के लिए यहाँ पर massage cream का यूज करने के बाद आपको अपने face को फिर से वाश करना है फिर पैट ड्राइ करना है और scrub आपको गरम पानी के साथ करना है ताकि आपका dead cells है वो निकल जाए अब यहाँ पर मैं apply करूंगी face pack face pack बनाने के लिए मैंने use किया है rose petal powder plus मैंने इसमें दो vitamin E की capsules and rose water इन तीन चीजों को केवल mix किया है rose petal powder आप घर पे अपना खुद का बना सकते है मैंने ups goodness का use किया था इसको face पर आपको रखना है 15-20 मिनट and then wash कर लेना है तब तक रखना है जब तक आपका यह face pack सूख नहीं जाता देखो rose petal powder आपके skin को glowing बनाता है आपकी skin को you know pinkish glow आपको provide कराता है and vitamin E के तो मैंने आपको फायदे बताई है गुलाब जल आप में pigmentation की problem को दूर करता है आपकी skin को hydrate करता है ठीक है तो यहाँ पर मेरा facial complete होता है बट एक last step मैं और करूंगी वह होगा अगेन अपने face को moisturize करना मौशराइस करने के लिए मैं यूज करूंगी अगेन एक वाइटमिनी की capsules और उसको अपने face पे लगाके मैं जस्ट इसको ऐज़ा मौशराइजर लगाऊंगी अपने lips पे अपने dark circle पे and अपने face पे इसको लगाऊंगी ठीक है तो यहाँ पर यह फेशल मेरा complete होता है and guys are clearly difference यह तो जिस दिन मैंने facial किया है उस दिन का आप glow देख रहे हो next day जो मैं भी intro बना रही हूँ उस दिन का भी glow and मैं अभी अपने आपको शीशे के सामने बैट के देख रहे हूँ मेरा face अभी भी बहुत ज़ादा glowing है so यह facial बहुत ही ज़ादा effective है guys हर एक age group की लड़की इसको कर सकती है आप एक बर मेरी remedy को try जरूर करिए and अगर आपको पसंद आते तो please मुझे comment कीजिए and मुझे subscribe भी करिए अगर आपको लगता है कि मैं महनत कर रही हूँ and मेरे जो remedies है वो walk करती है तो आप मुझे subscribe कर सकते हैं यह सारी remedies मैं खुदे पर try क लगता है यह वाला फेशल मेरा बहुत ही जादा फेवरेट फेशल है बिकेज यह मेरा master hero ingredient जो है वाइटमेनी मेरा का फेवरेट है पेकेज मैंने इसके live result देखें अपने उपर भी और दूसरों के उपर भी सो बस यहां पे मेरा यह फेशल complete होता है and I hope आपको पसंद आया ह जादा फेशल के आप लोगों ने कि यह पेशिप करना कितना जादा बादा एज़ी है and कितना जादा अफार्डबल है and कितना जादा एफेक्टिव है आपने clear डी डूफरेंस देखा मेरे बिफोर और अटे विवरा फेस कितना जादा शाइन ब्लोई लग रहा था और लग झाल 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 ओ क्यांका झाल झाल झाल